दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज के रिसर्च का शेयर है TEAMO PRODUCTIONS HQ LTD। इसके फाइनेंशियल ईयर 2025 के क्वार्टर फर्स्ट के रिजल्ट आ चुके हैं। रिजल्ट के बाद में मैंने एक रिसर्च की और उस रिसर्च को इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने जा रहा हूं। वीडियो में शुरू से आखिरी तक बने रहिए, हो सकता है ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद साबित हो। दोस्तों कंपनी 2006 में इनकॉर्पोरेट हुई थी। जब कंपनी का पब्लिक इशू आया था तो दस रुपये का था। शेयर के लिस्टिंग एनएसई और बीएसई पे कितने रुपए पे हुई थी ये मुझे जानकारी नहीं मिल पाई। कंपनी कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग के फील्ड में थी, है। इनिशियली कंपनी कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग के फील्ड में थी, उसके बाद में उसने एक नया बिजनेस और चालू किया अभी हाल में ही एक साल पहले, फिल्म प्रोडक्शन का, फिल्म प्रोडक्शन का, फिल्म डिस्ट्रीब्यूशन का और उससे संबंधित बिजनेस का। कंपनी का नाम पहले जीआई इंजीनियरिंग सॉल्यूशंस लिमिटेड था, बाद में उस कंपनी का नाम चेंज होके पड़ गया है TEAMO PRODUCTIONS HQ LTD। अब ये कंपनी कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग के साथ साथ फिल्म प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन और एलाइड बिजनेस भी करती है। दोस्तों पिछले पाँच सालों का रेवेन्यू और प्रॉफिट लॉस की अगर बात करें तो 2020 में रेवेन्यू जीरो था, प्रॉफिट जीरो था। 2021 में रेवेन्यू जीरो था, लॉस तीन करोड़ का था। 2022 की बात करें तो रेवेन्यू जीरो था, लॉस जीरो था। 2023 में कंपनी का रेवेन्यू 840 करोड़ था और प्रॉफिट तीन करोड़ था। 2024 में कंपनी का रेवेन्यू चार सौ सत्तावन करोड़ था और प्रॉफिट पाँच करोड़ था। कंपनी कर्ज मुक्त है, कंपनी के ऊपर कोई कर्ज नहीं है। दोस्तों क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो जून 23 के क्वार्टर में रेवेन्यू 93 करोड़ था, प्रॉफिट चौरानवे लाख था। सितंबर 23 क्वार्टर की बात करें तो रेवेन्यू 120 करोड़ था, प्रॉफिट 28 लाख था। दिसंबर 23 क्वार्टर की बात करें तो रेवेन्यू एक सौ उनतीस करोड़ था, प्रॉफिट 19 लाख था। मार्च 24 क्वार्टर की बात करें तो रेवेन्यू 114 करोड़ था, प्रॉफिट 3.47 करोड़ था। जून 24 क्वार्टर की बात करें तो रेवेन्यू 114 करोड़ था और प्रॉफिट 1.47 करोड़। तो जून 24 क्वार्टर को अगर जून 23 क्वार्टर से अगर कंपेयर करते हैं तो जून 23 क्वार्टर में 93 करोड़ का रेवेन्यू था और जून 24 क्वार्टर में 114 करोड़ का रेवेन्यू था। जून 23 क्वार्टर में 94 लैक्स का प्रॉफिट था, तो इस बार जून 24 क्वार्टर में एक सौ सैंतालीस करोड़ का प्रॉफिट है, ओ सॉरी 1.47 करोड़ का प्रॉफिट है। तो लगभग डेढ़ गुना प्रॉफिट बढ़ गया और करीब 20% रेवेन्यू बढ़ गया। तो दोस्तों जून 24 का क्वार्टर जून 24 3 के क्वार्टर से बहुत अच्छा रहा है और मुझे लगता है इसी तरह के क्वार्टर्स आगे भी आएंगे जो कि फाइनेंशियल ईयर 2024 से 2025 के रिजल्ट को बेहतर करेंगे। कंपनी पिक्चरें भी बना रही है, प्रोडक्शन करती है, डिस्ट्रीब्यूशन करती है और उनसे रिलेटेड बिजनेस कर रही है। मुझे लग रहा है कंपनी मल्टी बैगर साबित हो सकती है। कंपनी कुल मिला के कंपनी का काम ठीक लग रहा है। कंपनी ने अपने को जो डाइवर्सिफाइड किया है इंजीनियरिंग, कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग के साथ में फिल्म प्रोडक्शन और उसके बारे में उस फील्ड में, तो इन ये जो इसने डाइवर्सिफिकेशन किया है ये इसके लिए रामबाण साबित होगा कंपनी के लिए और कंपनी आगे बढ़ेगी और मल्टी बैगर भी साबित हो सकती है, ऐसा लगता है मुझको। दोस्तों, एफ I के शेयर जीरो परसेंट है, डी एस के शेयर जीरो परसेंट है, पब्लिक के share sixty point sixty five point six five है, प्रमोटर के share sixty four point three five है, प्रमोटर के शेयर्स कम हैं, ये थोड़ा निगेटिव सिम्टम है। कंपनी के ऊपर कर्ज नहीं है, ये बहुत अच्छा सिम्टम है। कंपनी के पास में 20 करोड़ का रिजर्व है, ये भी बहुत अच्छा सिम्टम है। तो कुल मिला के कंपनी फंडामेंटली इतनी वीक नहीं है, फंडामेंटली केवल प्रमोटर के शेयर पॉइंट ऑफ व्यू से वीक दिखती है और रेवेन्यू जनरेशन धीरे धीरे बढ़ रहा है, year over year, quarter over year, quarter over quarter बढ़ रहा है। कंपनी अच्छा कर सकती है, ऐसा सिम्टम दिख रहा है। फेस वैल्यू एक रुपये है, लिस्टिंग के टाइम पे फेस वैल्यू दस रुपये था, स्टॉक स्प्लिट होके एक रुपये की फेस वैल्यू हो गई है, बुक वैल्यू एक रुपये इक्कीस पैसे है, फिफ्टी टू वीक लो इक्यानवे पैसे है, फिफ्टी टू वीक हाई एक रुपये छियासी पैसे है। फिर तेईस, तेईस जुलाई 2024 को शेयर का प्राइस एक रुपये बासठ पैसे था। स्टॉक का पी thirty six point zero three है, सेक्टर का पी ट्वेंटी सेवन है, सेक्टर की पी से स्टॉक का पी थोड़ा ज़्यादा पे ट्रेड कर रहा है। डिविडेंड यील्ड की हिस्ट्री नहीं है, न तो बोनस की हिस्ट्री है। दोस्तों, ये मेरा एक रिसर्च था, मुझे ये शेयर थोड़ा अच्छा लगा इसलिए मैंने इसको रिसर्च के लिए चुना। मेरे, मेरा रिसर्च आपके रिसर्च के लिए फ़ायदेमंद साबित हो, इसलिए हमने कोशिश की है कि ढेर सारी जानकारी इकट्ठी करें और आपको पहुंचावें। दोस्तों, मेरे शेयर के बेस पे न तो शेयर खरीदें और न ही शेयर बेचें। मेरे शेयर का उपयोग आप अपने रिसर्च और डेवलपमेंट, अपने रिसर्च के लिए करें, पार्टिकुलर इस शेयर के रिसर्च के लिए करें और इसके बाद में अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से राय लें, तभी इस शेयर को खरीदें या बेचें। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब किया हुआ है तो बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि अगला वीडियो डालने पर नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, और लाइक ज़रूर करें अच्छा लगा हो तो, और अपने दोस्तों को शेयर भी करें। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।